आज को चर्चा मेरो अफनी परिचाय को येस शरीर मंडल को परिश्थिती जनेत परिचाय जो साधार मानिसले जसलाई परिचाय ठांछन ये ही परिचाय मेरो जन्मा परवत जिल्ला को ठाना मौला बन्ने ठाउमा भायगो थियो रा अम मेरो पुर्खेवली थलो लिमी ठाना बन्ने इस्थान मा थियो मा ठाना मौला मा जन्मा देखी 28 बर्ष सम्मा रा हाल रुपंदही जिल्ला को देवदह सितलनागर भन्ने ठाउमा छू रा मेरो इस्कुले सिच्छा पनी ठाना मौला मा नहीं भायगो थियो जहां बाट एसलसी पास भैसके पच्छी मा एस समय मा मावादी दोंद थियो यही दोंद को डर लिये रा राध्धानी छेरो को थि रा राध्धानी मा ललित क्यांपस मा भार्ना भायगो थि ललित क्यांपस को भार्ना संक्संगई मा नेपाली सेना मा जागीर भायगो थि देहजार एक सठी साल मा अब जागीर सिच्छा तो दुनदात मुक्त नहीं थियो जागीर को सिल्सिला मैं ले नेपाली सेना मा लगबग 12 बर्श सम्म गरें कि रेश्पीश मा अब मेरो बावदिक पाटो लाए लियूं मत साने बाटने जिग्या सुथें विचार मा डूप थें रो कालपनिक भावनात मक धेरे थिये साइध सान सानुमा मलाई सहित्ते को छेत्र मन पर्थें सहित्ते मा पनी संगीत संग मा डूप थें संगीत मा मा चुरलूम मा डूप थें 14 वर्स को उमेरे मा मले गीद लेखना थाले को थें लगवग इसकुले जिवन मा 17 वर्स सम्मा लगवग हजार बारसे गीद को हास्तल एखित लूप मा मले लेखे को थें यो हजार गीद कहां गय हो इसको पाटो हो फिर यू उमेरे माने मेरो दार्षनिक जागरिती को पनी सानो पाटो छो रेंडियो थ्योत्तो बिला मद्दाओं मा रत्यो रेंडियो मा यहँड़ा दार्षनिक लाई मस्वन थे जो आज डाक्टर योगी बिकासनन्द को रूपले आमें चिन्छाओं त्यो पालपा को रेंडियो मा आउं थ्यो याफ्याम रेंडियो थ्यो शिरिनगर याफ्याम मा बस थ्यो रो त्यो मेले नेमित सुन थे यो बेला मा मा साइद कि जौदा पंड्र तो इस ते उमेर को थी है कि इता साहित्य को पाटो थियो जहां मेले गीत लेखते हैं आधुनिक गीत लेखते हैं और को पाटो थियो इस दार्षनिक ग्यान सुन अब इस बीज मां मेरे चितना मां जुन जनकार थियो त्युत्ति ब्रणूप मां थियो मां संगीत मां डूप थें फिर गीत आफे रस थें फिर येता इस दार्षनिक पाटो सुन थें तो वो साइद यही उमेर मां मेरो चितना साइद मन्थन भाय को थियो मेरो बावदिक पाटो मन्थन भाय को थियो मेरो चितन यात्रा शुरू भाय को थियो मेरो बावदिक यात्रा नहीं मेरो लक्षे भाय को थियो साइद इसरी ते हजारों गीत लियेरा मक्काषपंड उच्छे रें इसको साथ साथ हैं मेरो दार्शनिक पाटोपनी थियो अब यसमा ललित कला क्यामपस मा संगीत शिकने रहर थियो संगीत माले अतेंत सास्त्री संगीत भित्र को थियो तवला बादन मेरो अतेंत गनिष्ट रिच्छा को साधन थियो यही साधन मा भार्ना भाईयो रहता फिर जागीर को पाट पाटो थियो अब इस दार्शनिक ता को चेतना फेरी साहित्य को चेतना फेरी सेना को परिस्थिति अब यहां भंदा ठूलो दोंद कि हुँँच। यह साहित्य दर्शन ले सुतंत्रता चाहांच। यह सुतंत्रता को प्यास एक तर्फ फेरी एक तर्फ नियंत्र आज्या पालन अनुशाशन। अब यह साधा मानिशले तह यह जान दहन ना कि सेना कुण परिस्थिति मा रहन्च। यसलाई जाननों को लागी था उसेना नहीं बनन पने हुँच। जा शरी यो मुक्ति को लागी वो मुक्त नहीं बनन पार्दाचा ये शरी नहीं सेना लाइब बुजना को लागी पने वो सेना नहीं बनन पार्दाचा तियो चरम इस्थिति हो तो निर्भरता को चरम इस्थिति हो तो नियंत्रा को चरम इस्थिति हो परिस्थिति जनित अर निर्भर जिवन को चरम इस्थिति होते हो अब यू शासन भित्र अफेरियता स्वेत्त सत्ता स्वतंद्रता मुक्ति अब इद्वीज को मन्थान मेरो जिवन मा सब भंदा ठूलो ज्ञान गुरु बनेरा भोगे मलाई दिने ज्ञान को गुरु मेरो परिस्थिति नहीं बने हो माईले ना एसलाई छोडे ना एसलाई छोडे दुवेलाई घोटे रहे रे एक अरको मा दुवेला आमुन्य सामुन्य गरी मा बीच मा मुक्त बने युटा नियुट्रोन युटा पोट्रोन मा इलेक्ट्रोन बने तब मैले बारा बर्स सम्मय द्वन्दात्मक तलाई जेली रहे जेली रहे मा मध्यम बर्गी आये शुरूत को साइद होई नहीं युबांदा अज तलाई माननु पर्च इसको लागी जागीर अनि मेरो आफनो बावदिक पाटो तर्थियो नहीं मेरो जिवन को प्यास तर्थियो नहीं मेरो जिवन को पाटो मानव जिवन को मूल पाटो नहीं यहीं बवदीक उचाई हो यह उचाई हांसिल कानुने थियो फिर यह तर्जन परिस्थिति थियो एसलाई पने बहन कानुने थियो जलनुने थियो यह भोगनुने थियो अब इद्वेई लाइभ भोगना मत तयार भाए रसलाई भोग दई हे रहे परिस्थिति बाटर हो मानव सब्भेतालाई हे रहे राजनाइतिक सम्रचना को मानव सब्भेतालाई नजीक बाद हे रहे अज अफेली भोगे रहे सामना गर्द हे त्यों संगठना अत्मक आबद्धता रहेता फेरी सुतंत्रता यो बयतिक आयाम कुछे तनुचाई दुबैलाई साथ साथे लियर अब फेरी मेरू कि भयो अब मेरू सहित्तिक माहोल बाल्ट माच्छलांग मारन लाए अब अपनो तेस सहित्तिक छेत्र मां तेस संगीत लिये जुन चेतन इस्तर सम्मन लियर आयको थियो अब त्यों भंदा अब अरकु छलांग अब दार्शनिक तामा मा उकलीए जब मा दार्शनिक तामा उकलीए तब ती गीध हरू छोद्र लागयो रतिन लाई जलाई दिये जब मा दार्शनिक तामा उकलीए तब फेरी तेस सिच्छा को पाटू पनी छोद्र लागयो रमय सिच्छा रजागीर द्वी बीज मा अध्येन के हो इस अध्येन लाई जोड़ दिए मेरो अध्यात्मिक उचाहि अब दार्शनिक तावाट अध्यात्मिक उचाहि अचिल गर्न थियो रहता विज्ञान को पाटो थियो इस विज्ञान राध्यात्मा लाई आम उन्ने सामन्ने लियाऊन थियो इस ज्ञान रग्विभार लाई जेली रहेको थियो इस पीज मा मैले आइंस्टाइन लाई दार्शनिक तावाट मन्थन बाउदिक तको मन्थन मा आइंस्टाइन लाई जोडे वा आइंस्टाइन एती बेला जोडी है माजे आइंस्टाइन लाई पूरे अध्येन गरे उनको सिद्धान्त समिकरां यो बाउदिक पाटो रा मिरु आध्यात्मेक उचाहिशंग आम उन्ने समुन्ने लियाए रा उन्ने जिबन भरी जुन सिद्धान्त रोशंगरां रचना गरे इने हरुशंग मक्खेले इनले बोध माले आएं एसासा थे विज्ञान को पाटो आइंस्टाइन को माध्यां भाटर पूरे विज्ञान को पाटो लाई फिर आमुन्ने समुन्ने लियाए यो अध्यात्मिक उचाहिशंग और को पाटो विज्ञांद्र अध्यात्मा लाई आमुन्ने समुन्ने लिय अर्धेन लाई अगाले लिए अब आपनों बेटी गत्थ चेतना को उचाई आचिल गर्णु थियो अब मेले सबही जानी सवसके कुथें बिक्यांद्र अर्ध्यात्मा को जानकारी गत्थ सिच्छा सवै कि अब बैएती को दिश्वर्य बुचाई कि हो तो मक्षिक हो तो स्थिति कि हो जसलाह है मेए सूरमांच अब हो तो को अब हो तो कि अब योचाई को लागी अब को छलान के और माइसे को लागी साधनारद रहे अब दार्शनिक दावाट अब आध्यात्मिक छलान मानुथियो रमध्यान अपनाए 21 परबरसमाने महले ध्यान को गहिराई भोगे को थी यही ध्यान को गहिराई को इस्थिति लाई काईम राह दै जागीर माने पेशागत इस्थिति माने पेशागत इस्थिति बाट कम सिकम रसमाय तानेर महले साधनालाई जारी राखे राई स्पीच मां मेरो पेशागत सखस्ता पनी थियो यह सागत कारे थियो संचार को माध्यम मा थिये मेरो विभाग्ये काम पने को सिंग्नल अर्थात सहिनिक संचार मा आबद थि इस हद मा मेरो साधना को लागी यह विभाग्ये कारे सहस थियो राई स्पीच मां जुन साधना को उचाई आसिल गर दे थी रो इस साधना को परम उचाई मां अब जुन अब विभारिक्ता को छलांग थियो अब तियो उचाई लाई भोगनु ने थियो विभारिक्ता मा ल्यावनु ने थियो यह तियो चरम उचाई लाई जहलनु थियो तियो परम उचाई मां इस्थापित बननु थियो तो तिसमा इस्थापित रहना को लागी जागीर ये परिष्ठिती अनुकूल भायना रामले बारा बर्ष लगबग सेवा अबधिमा उपदान को माध्यम द्वारा बाहिराए रा तेस परम अध्यात्मिक उचाई जहां थेव तेस उचाई भोग देई रहें रा पूना रूपले भोगें तेस उचाई मा तेस अध्यात्मिक राज्य मा तेस शुराज्य मा सेर गर्ने गर्ना को लागिम hm तेस उजागिर बाडर स्वेचिक हम रामन स्वेचिक ता अनुशार मा अध्यात्मिक रूपमा घर या परिष्थिति जनित तातर दैच यो भन्दा थप जो जागीर को थेओ त्यो हाटाएं या घर संसार त्यो भन्दा यो त्यो चरम जागीर लाइख खोले दिये बची यो त्यो शहाजभाया ऑस इस संसागे मा अध्यात्मीक उचाई में स्वर्गर देंख क必ए दो भाइलए घर माने घरілा संसार मानें एस अध्यात्मिक उचाय में स्वयर गर्दै अब फेरी एस लाई बेभारिक्टामा घोटेरा हेर निशिल्शिलामा अहिले तत्काल एस उचाय लाई एस मुप्छे लाई एस मुप्ति लाई एस जिवन को परम सक्ता लाई एस इस्थिति लाई जसला हमें इस शुरत तो भंच एस इस्थिति द्वारा बेभारिक्टा या बेभारिक्टा बाट एस इस्थिति इद्वीला मुन्नी सामुन्नी गर्दै घोड़ दै हेर निशिल्शिला जारी छाओ रमाईले आपनु ज्यान लाई सास्रागत्य रूपले किने कि मां एस भंदा पहिला एक लेखक थी मां तेस हजारों गीत को पाटो जब थान कियो त्यों जब विशर्जन भाइरा गयो तो तब मैं दार्शनिक लेख लेख लेखते हैं एस मां कम से कम तीस पैंटीस ओटा खास्त लेखित पुस्ता खरो एस जागिर को सिल्सिल्या मां नहीं मिरो तैर भाय का छन रवा आध्यात्मिक उचाए बाटा पनी अब तेस दार्शनिक इस्तर को भंदा पनी अब यो ज्यान को अब यो पोन उचाए को यो पोन ज्यान सहित को सास्त्र किने की मां एक लेखक नहीं थी साधना को काल ममल एक लेखक नहीं थी यहीं लेखक मिरो कारे लाई इस उचाए बाटा पनी जारी राख देए अहिले अध्यात्मिक उचाए लाई बेभारिक तामां खोटे रहेरने एक चराण माचो और एस एस समय मानाई थोरे समय लेरा मेले शान फोन बाटा यूटूब चानल को उपयोग गर देए यही ज्ञान का सारम्सगर्थ रुप भरू दिनले आये कुछ रहा छोटकरी में आजा एती नहीं